किंद्र सरकार की योजनाओं का लाब किस तरीके से जमीनी सतावा अपनिल रहा है उसका एक उधारन पूल रूप से गांधरपल में देखने को मिलता है जी हैं बात करें मद्यम कश्मीर की कांधरपल जिला के तो यहां पर महिला से शक्तिकरन पूल रूप से प्रभावित होता हुआ नजर आ रहा है यहां पर महिलाएं अब केंधर सरकार की योजना के पूर्ण समर्तन से सलाée का काम करती होई नजर आ रही है बदादे कि लगबग पचास महिलाएं सलाइ केंधरों से काम करती होई नजर आती हैं। सलाई केंद्रों में कारिदत महिलाएं ग्रामिन गाउं में इस तरह की यूजनों को शुरू करने के लिए सरकार की प्रशंसा करते नहीं धक्ती इनका कहना है कि अगर देखा जाए तो ये बढ़ाई जो है मैं नहीं कर पाई क्योंकि COVID-19 के बाद जो है सेक्रों लड़कियों को आतिक सरकत के खारण अपनी पड़ाई छोड़ देनी पड़ी वहीं सरकार की इस पहल से ये अभारी है कि जो COVID-19 के बाद एक रोक लग गई सब को जूट किया अब वही एक बार फिर शुरू होता हुआ नजर आ रहा है गांदरबल से रईशा की रिपोर्ट नाम पाकीजा है और मैं जजना में रहती हूँ अब्वयाय जनना करकेशर लिष्णेक टेंटार में घार हूँ है thick dog एंग गई noi पिछिली एक महीने से सीख रहे हैं यहां पिष्णी हमें बहुत अच्छा लग रहें ह में ऱहां यहां आकर हमारा से सीकह रही है हम अपना रोजगार खुद कमाए और इतना ही नहीं अगर हम खुद इंडिपेड़न्ट हो जाए यह सीखे आच्छे से कल को हम अपना यूनिट भी स्टार्ट कर सकते हैं और उसके जरे हम और लोगों को भी और जो लड़किया होती हैं उन पो भी रोजगार दे सकते हैं हम कल हम छो है हमने ये सेंटर स्टार्ट किया है हम बहुत ज़्यादए कुर गुजर है अमीद के बहुत ज़्याद़ खुर गुजर i other Ee पहुत आए ज़्स कपूर किआ हमें और अग्धर ऐंगे तो서도 संपोर्ट किया हमें और हम सी में सीक रहे हैं एक अपने सापोर्ट एमकर ज्याद मादः पड़ जाए जूए हो जाए हो जाए तो चोल रिवानव में तथ कर्या को पमने अपडिक कि जित अपड़ आजिं अपड़े निमे कम चैनल जो celebracy कि अपड़त थार लोग अजिक नेए अजित कि आपसे और चैनल भी आश सबोड़ियत का सब्सक्राइब नेए तो चब आप uniform कि में उमाश्ट है। वार्व स्साथ भाज है। नहीं हम कर्या जम्माने दो ऊToo ही तो आप ए्सव से पाने धाउस गार Das यकिंगे 2 गार बाक्त रवा झाला हैं साथ दो ही तो सही। जाए है राज है। भाज़ कोड़ जाते हैं धाउस को स Compass थैसीения था दियुकित हैं दोंहँ आस्ट सोच टीइजन तो मेलकाज तर्फ टेसे को तो आज के बारे में जो हमारा यहां पे जजना में, ब्लॉक वाखुरा में जजना में एक cutting and tailoring center खुला है, जहां पे हमने 30 ऐसे participants, 30 लड़कियों को cutting and tailoring का काम सिखाने का जिमा सर लिया है, इसमें हमारे end से हमारे department में उमीद team की तरफ से हमारे जो concerned assages है, self-help group के members को हमने जोड़ा हुआ है, इस cutting and tailoring center में, उनका अपना बीरोजान इसी तरफ था कि वो cutting and tailoring सीखे, कुछ लोग उनको थोड़ा थोड़ा आता था, कुछ लोग उनको कुछ भी नहीं आता था, तो हमारी instructor, जो कि हमारी SSG member है, तो उन्होंने इनको instruct किया कि ये कैसे अपना cutting and tailoring का काम शुरू करें, ना कि सिर्फ इतना ही, बलकि आजकल की latest trend में, designs क्या है, किस pattern पे आजकल लोग prefer करते हैं, कपड़े लगाना, उनमें क्या designing है, किस तरह से है, तो वो जो हमारी trainer है, वो she is a certified trainer, वो इनको training देती है, इन लड़कियों को, तो वो इनको basic भी सिखा रही है, और थोड़ा बहुत advanced में ये भी सिखा रही है, कि designing कैसे करते हैं, और basic cutting and tailoring कैसे करते हैं, हमारे end से इनको ये support है, जेके आरलम की तरफ से, कि इनकी जितनी भी training होंगी, या कुछ भी होगा, वो हमारे end से कैसे हम provide करवा सकते हैं, उसके अलावा हमारा, इनका marketing support भी आगे रहता है, different different जगाहों पे, जैसे exhibitions होती हैं, या different expose होते हैं, हमारे end से, government की तरफ से ये support रहत हैं, तो हमारे जितना भी field का team है, जितने भी हमारा cadre है field में, तो वो इसी कोशिश में लगे रहते हैं, कि हम जादा से जादा कैसे फाइदा दे अपने